खिचड़ी की ही फैमिली का है ये मेंबर, लेकिन होता है बहुत ही heavy. Hi, welcome back to my channel. और आज हम बनाने वाले हैं Ven Pongal, यानी कि नमकीन Pongal. चाहिए हमको आधा cup moong dal, आधा cup चावल। कुछ नहीं करना है, इनको एक चम्मच से दो चम्मच घी के अंदर अच्छे से भून लेना है। अच्छे से भूनो कि पूरे घर में घी की खुशबू आने लगे, जैसे आप लड्डू बनाने के टाइम पे अपना आटा भूनते हो, पूरा घर घी से महक जाना चाहिए बस, और कुछ नहीं। इसमें डालो नमक और डालो चार से पाँच cup पानी। पानी बहुत सारा डालो क्योंकि ये पानी बहुत सारा पीता है। कुकर को बंद कर दो। पाँच whistle लगानी है, बहुत देर अच्छे से पकाना है। अगर टाइम है तो क्या करो, उसको एक सीटी लगने के बाद दस मिनट के लिए कम करके छोड़ दो। स्टीम अपने आप निकलने दो। एकदम बढ़िया से पक गए हैं ये, मैंने इनको कम आंच पे पकाया है। एकदम बढ़िया वाला Pongal हमारा रेडी हो गया है। अब हमें तैयार करना है इसके ऊपर लगाने वाला छौंक, यानी कि वघारा। एक बड़े से बर्तन में अच्छे से नॉन आई मीन अच्छे से थिक पैन के अंदर आप ले लो अपना घी, तीन से चार चम्मच। छोटा वाला वो मत लो जिससे तड़का लगाते हो, थोड़ी कढ़ाई ले लो। उसके अंदर डालो जीरा, काली मिर्च कुटी हुई, जीरा और काली मिर्च का इसमें छौंक डलता है। कूटनी है तो कूटो, और अदरक डालो बहुत सारी कुटी हुई, अदरक को कूट दो लेकिन। और उसके बाद मैंने डाली है इसमें लाल मिर्च और काजू मुट्ठी भर के। काजू बहुत डलते हैं इसके अंदर, जैसे कि मैंने बोला था ये डिश हैवी होती है खिचड़ी से। खाली जो इसमें जो इन दाल और चावल है वो खिचड़ी वाले हैं, बाकी डिश काफ़ी हैवी होती है। तो कोशिश करो कि ये डिश, और ऊपर से मैंने डाला है इसमें कड़ी पत्ता। हाँ, तो कोशिश करो कि ये खा Pongal आप कभी भी वीकडे पे मत खाओ, ब्रेकफास्ट में बहुत हैवी होता है। प्लीज़ सैटरडे संडे को खाओ, खा के इतनी नींद आती है, खाओ और सो जाओ। अब मैंने क्या किया है, वो जो Pongal कुकर में रेडी हुआ था उसमें छींटा मार दिया है दूध का, जिससे कि अगर आप इसको रख के रखते हो तो ये गाढ़ा नहीं होता है, अंदर से मॉइस्चर लूज़ नहीं करता है। बस अब वो जो हमने वघारा छौंक टेम्परिंग ट्राई रेडी की थी वो इसके ऊपर डाल देनी है और कुछ भी नहीं करना है। ये हमारा Pongal रेडी हो गया है। Pongal खाया जाता है जनरली सांभर और कोकोनट चटनी के साथ। सांभर मैंने आज नहीं बनाया, मैंने बनाई है कोकोनट चटनी दो तरह की, और बस उसी के साथ मैं इसको सर्व करने वाली हूँ। खा के इसको सोना पड़ेगा, तो अब मैं इसको डालूँगी प्लेट में और फिर मैं डालूँगी अपने पेट में और मैं सो जाने वाली हूँ। Thank you so much, bye bye. Please subscribe करो।